प्रिप्टो करन्सी यूजर्स निकल करके आई है जो कि आप सभी लोगों के लिए जानना बहुत ही ज़ादा जरूरी है सबसे पहले तो आप सभी जितने भी इंडियन क्रिप्टो करन्सी के यूजर्स हैं उनके लिए गुड नियूज है गुड नियूज यह है कि आप सभी लोगों ने नोटिस किया होगा हमारी इंडियन गोवर्मेंट ने 1 आफ जुलाई से 1 परसेंट का TDS एंप्लिमेंट कर दिया था और उसके बाद में सभी लोग TDS पेड कर रहे हैं लेकिन हमारे जो इंडिया कंट्री का एक छोटा सा एक्सेंज है जिसका नाम है BitBNS इसने आज अपने ओफिसियल ट्वीटर एकाउंट पर ट्वीट करके बताया है कि आप लोगों को अब TDS देने की कोई भी जरूरत नहीं कहने का मतलब TDS फ्री होने वाला है जितने भी Bitcoin क्रिप्टो करंसी के यूजर्स हैं जितने भी लोग BitBNS क्रिप्टो करंसी को यूज करेंगे अब आप लोगों सोचिए कि आपका TDS BitBNS एक्सेंज क्यों पेड करेगा सबसे बड़ा रीजन और लॉजिक के साथ में अगर यूज करते हैं कंडीशन पहले ही इन्होंने इंप्लीमेंट कर दिया है आपका TDS फ्री रहेगा लेकिन आपको क्या करना पड़ेगा इनके प्लेटफर्म को यूज करना पड़ेगा और एक साल तक आपको सिस्टमाइटिक इन्वेस्टमेंट प्लान यूज करना पड़ेग इक्सेंज यूज करेंगे तो हो सकता है आप ट्रेडिंग करें इन्वेस्टमेंट करें लॉंग टरम के लिए होल्ड करें कहने का मतलब आप लोगों से जो रेविन्यू जनेरेट होगा उसी में से क्या करेंगे ये आपका जो टेडियस होने वाला है उसको ये पेड करेंग तो ये एक good news तो है लेकिन आप सभी लोगों ने एक चीज और notice किया होगा जितने भी Indian cryptocurrency के exchanges हैं वो यहाँ पर बहुत सारी problems का सामना करते रहते हैं जैसे deposit का problem हो गया, withdrawal का problem हो गया, maintenance का problem हो गया ये तीन problem हमने regular basis पर face किये हैं जितने भी Indian cryptocurrency के exchanges हैं और इसके साथ में price में manipulation भी देखने को मिलता है तो इसलिए आप सभी लोगों को भी alert रहने की जरूरत है और इसके साथ में बहुत सारे लोग यहाँ पर recommend कर रहे होंगे कि आप bit bns exchange को use कर सकते हैं और अगर मेरा personal opinion जाना चाहेंगे तो आप सभी लोगों को limited investment करना चाहिए 10 to 20% तक आप maximum अपने portfolio का हि यूज कर सकते हैं लेकिन यूज करने से पहले मेरी जो personal opinion है वो आप लोगों के लिए यह है कि जितने भी इनके disclaimer होंगे जो भी notifications होंगे जो भी terms and conditions होंगी उस चीज को आप सभी लोग बहुत अच्छे से research study analysis कर लीजिएगा उसके बाद में ही कोई भी action आप लोग लीजिए आप उसी exchange को use करिए जो आपको अच्छी service provide करता है market में जितने भी cryptocurrency के exchanges हैं बहुत सारे exchanges यहाँ पर problems create करते रहते हैं तो हर एक exchange से बचने के लिए यही तरीका है कि आप limited exchange को use करिए और उसके बाद में limited investment भी करते रहिए तो यह कुछ important good news थी आप सभी लोगों के लिए I hope क आप सभी लोगों को समझ में आ गया होगा आज के वीडियो में इतना ही था वीडियो में अगर 1% भी knowledge मिली है तो वीडियो को like जरूर कीजिएगा share ज्यादा से ज्यादा कीजिएगा और channel नहीं subscribe किया है तो कर लीजिए हम फिर मिलेंगे तब तक के लिए take care best आप लग है ब